नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, आ गया है आपका होस्ट एंड दोस्त अंकित अवस्थी लेकर के ताजा तरीन सवाल जो कि बने हैं कल रात तक की सुर्खियों से। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने हाल ही में अपनी पार्टी मीटिंग में एक बात बोली। वो बात इतनी वायरल हुई कि इससे यह लगने लगा कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं अब इस सेल्फ गिल्ट में जी रहा है कि जो भी गलतियां की हैं वो हमने ही की हैं। ऐसा क्यों है? असल मायने में क्या हुआ है कि नवाज शरीफ ने हाल ही में यह एडमिट किया अपनी पब्लिक मीटिंग में कि जो 1999 में जब अटल जी बस लेकर के लाहौर आए थे और लाहौर डिक्लेरेशन हुआ था, हमने उसका वॉयलेशन किया था। यानी कि भारत जो हमेशा दुनिया को यह कहता आया है कि पाकिस्तान हमेशा बॉर्डर पर इन्फिल्ट्रेशन करता है, जबरन पाकिस्तान के द्वारा भारत के साथ युद्ध करने का प्रयास किया जाता है, इसको इन्होंने एक्सेप्ट किया और कहा कि हमने अटल जी की उस बात को उस समय नहीं माना था। आपको याद होगा ये वही दौर है जब अटल जी बस लेकर के फरवरी के अंदर तो गए थे पाकिस्तान और पाकिस्तान ने रिटर्न गिफ्ट में दो ही महीने के अंदर कारगिल युद्ध दे दिया था। ये वही घटना है जिसको कि ये एक्सेप्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने वॉयलेट किया था लाहौर एग्रीमेंट 1999 में। नवाज शरीफ तत्कालीन प्रधानमंत्री हुआ करते थे। तो ये क्या है लाहौर डिक्लेरेशन जो अचानक सुर्खियों में है, इसकी चर्चा करते हैं और इसके साथ-साथ इस बात के मायने समझने का प्रयास करते हैं। साथियों, ये एक बहुत ही यादगार तस्वीर है जिसे आप इस समय देख रहे हैं। ये तस्वीर है स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी और नवाज शरीफ जी के बीच में। ये दोनों प्रधानमंत्री दोनों अलग-अलग देशों से लाहौर में इकट्ठे हुए। नवाज शरीफ के देश में प्रधानमंत्री अटल जी पहुंचे थे। क्यों पहुंचे थे? क्योंकि उस साल से एक साल पहले 1998 में दोनों ही देशों ने परमाणु बम का परीक्षण किया था। दो पड़ोसी देशों के परमाणु ताकत बन जाने से पूरी दुनिया डर में चली गई थी। पाकिस्तान और भारत अपने परमाणु पोखरण, जैसे भारत ने पोखरण में किया, पाकिस्तान ने अपने क्षेत्र में किया, दोनों ने परमाणु बमों का जब परीक्षण किया तो पूरी दुनिया में यह टेंशन होने लगी कि एक दिन ये दोनों परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र आपस में भिड़ जाएंगे। दोनों को यूनाइटेड नेशंस के अंदर बुलाया गया, बुला करके सैंक्शंस लगाए गए। सैंक्शंस तो परमाणु परीक्षण के साथ ही लगा दिए गए थे, लेकिन सैंक्शन से कुछ होने वाला नहीं था। बुलाकर यूएन में समझाया गया कि आप लोग एक दूसरे के साथ पीस एग्रीमेंट करिए, आपस में बैठिए, बातचीत करिए। अगर बहुत ज्यादा हीटेड माहौल चला तो दुनिया परमाणु युद्ध की तरफ बढ़ जाएगी। इसी का घटनाक्रम था, यानी 1998 के बाद 1999 में जो घटनाक्रम हुआ, आज, आज के सेशन में हम उसी की चर्चा आपके साथ करने वाले हैं। हाल ही में पूर्व प्रधानमंत्री जो नवाज शरीफ हैं, उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो नवाज वाली पीटी पार्टी है उसके अंदर अपनी इस घटना का जिक्र करते हुए कहा कि शरीफ और वाजपेयी जी के बीच में जो 21 फरवरी को लाहौर डिक्लेरेशन साइन हुआ था, पाकिस्तान ने कुछ ही दिनों बाद जम्मू कश्मीर पर जो कारगिल पर चढ़ाई की थी वो उनकी गलती थी।
उसके बाद फिर वाजपेयी साहब लाहौर तशरीफ याद है या नहीं याद है? याददाश्त कमजोर है ना आपकी?
ये ये लोगों को याद दिला रहे हैं कि वाजपेयी साहब तशरीफ लाए।
तशरीफ लाए और हमसे आके यहाँ पे मुआहदा किया। ये अलग बात है कि हमने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की,
उन्होंने वायदा किया और हमने वायदे की खिलाफी की,
उसमें हम कसूरवार हैं।
उसमें हम कसूरवार हैं।
लेकिन अब अल्लाह के फजल करम से शहबाज शरीफ साहब दोबारा इस मनसब पर फाइज हुए हैं। धमाकों का
तो ऐसी क्या घटना है जिसका ये जिक्र कर रहे हैं, अब हम उसके बारे में लेकर आते हैं। देखिए, फिलहाल तो नवाज शरीफ अपनी पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, इनके छोटे भाई जो हैं वो वर्तमान में पीएम हैं। नवाज शरीफ जो याद दिला रहे हैं अपनी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स को कि मेरे दौर में जब मैं पीएम हुआ करता था तब अटल जी लाहौर डिक्लेरेशन लेकर आए थे। अटल जी आकर के जब तशरीफ लेकर आए और उन्होंने हमारे साथ में समझौता किया, हम लोगों ने मिलकर टेबल टॉक किया कि अब आगे से हम एक दूसरे के प्रति शांति रखेंगे, और उसके मात्र दो महीने बाद ही जो हमसे हुआ वो गलती थी। गलती क्या थी कि इन्होंने परवेज मुशर्रफ, इनके वहां पर सेना के जनरल हुआ करते थे, उनके कहने पर यह मानकर कि इंडिया, भारत जो है ना, अब तो ये शांति का हाथ बढ़ा चुका है, ये तो कुछ कहेगा नहीं, अब क्यों ना इसको गलतफहमी में जीते रहने दें और हम लोग कारगिल पर चढ़ाई कर दें। कश्मीर के अंदर एंट्री करने का अच्छा तरीका है, और पीछे से इन्होंने कारगिल पर चढ़ाई कर दी। कारगिल पर चढ़ाई करी, गुप्त तरीके से अपनी सेनाओं को कारगिल की चोटियों पर भेज दिया। जब भारत को इस बात का पता चला तो मई 1999 में भारत ने कारगिल विजय के लिए युद्ध की शुरुआत कर दी। भारत और पाकिस्तान की फोर्सेस आमने सामने रही और भारत ने अंततोगत्वा पाकिस्तान को हराकर अपने क्षेत्र को वापस से मुक्त करा लिया। लेकिन इस दौर में, मतलब भारत और पाकिस्तान के बीच में जो ये युद्ध हुआ था, इससे भारत और पाकिस्तान के बीच कड़वाहट बहुत ज्यादा बढ़ गई, यानी कि इनके द्वारा पीठ में छुरा घोंपना पब्लिक हो गया था। ये बिल्कुल हरकत वैसी ही थी जैसे, मतलब इन्होंने ऐसा क्यों किया, इसके पीछे की भी अगर साइकोलॉजी पढ़ी जाए तो साइकोलॉजी जाती है 1962 के वॉर में, जब चाइना ने भारत के साथ ऐसा किया था। नेहरू जी चाइना के साथ हिंदी चीनी भाई भाई कह रहे थे और पंचशील समझौता करके बैठे थे कि हम लोग आपस में एक दूसरे के साथ म्यूचुअल रेस्पेक्ट के साथ रहेंगे, एक दूसरे के ऊपर कोई हमला नहीं करेगा, दोनों किसी के मामले पर कुछ नहीं बोलेंगे। लेकिन चाइना ने एक तरफ भारत को विश्वास में दिलाकर हमें यह मुक्त कर दिया था चिंता से कि चिंता मत करो, यह बॉर्डर सुरक्षित है, यहां पर कोई हमला नहीं होगा, और दूसरी तरफ से हम पर हमला कर दिया। जब हम प्रिपेयर नहीं थे उसी दौरान हम पर हमला हो गया था। पाकिस्तान ने भी सोचा कि इंडिया वाले अब बड़े खुश हैं कि पाकिस्तान और इंडिया अब एग्रीमेंट कर चुके हैं, एग्रीमेंट कर चुके हैं तो चलो अब इनके ऊपर हमला कर देते हैं। ये थॉट तो सेम थी, लेकिन इंडिया इस बार पूरी तरह ट्रेंड था। एनीवे, हुआ क्या था इस घटना को अब थोड़ा डिटेल में जानते हैं। देखिए, एक बात है उस दौर की जब बिल क्लिंटन अमेरिका के राष्ट्रपति हुआ करते थे।
भारत और पाकिस्तान अपने अपने परमाणु परीक्षणों में बिजी थे। पाकिस्तान को रोकने के लिए अमेरिका ने पांच अरब डॉलर तक देने का प्रस्ताव रखा था। ऐसा खुद नवाज शरीफ ने कहा है कि उन्होंने कहा था कि अगर तुम परमाणु परीक्षण नहीं करोगे तो मैं तुम्हें धन दूंगा, तुम परमाणु परीक्षण मत करो। लेकिन पाकिस्तान नहीं माना क्योंकि भारत परमाणु परीक्षण कर चुका था। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब दोनों देश अपने परमाणु परीक्षण कर चुके थे तब प्रतिबंधों का दौर चल रहा था। भारत और पाकिस्तान पर दुनिया भर के देश प्रतिबंध लगा रहे थे, आर्थिक प्रतिबंध लगा रहे थे। ऐसी स्थिति में सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत और पाकिस्तान को यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में बुलाया गया। दोनों प्रधानमंत्री जब शिरकत करने पहुंचे तब इनसे कहा गया कि अब आप लोग एक दूसरे से ग्रीवांसेस मिटाइए और शांति की बातचीत करिए। न्यूयॉर्क में जब यह बातचीत हुई, इस बातचीत के बीतने के बाद में यह काफी दिन तक एग्जीक्यूट नहीं हुई। पहले तो यह माना गया कि दोनों देश एक दूसरे के साथ यहां से जाते ही हाथ मिला लेंगे, लेकिन अटल जी भारत आ गए, वो पाकिस्तान चले गए, दोनों के बीच में कोई बातचीत नहीं हुई। दो महीने तक जब किसी भी प्रकार की वार्ता नहीं हुई तो ऐसी स्थिति में नवाज शरीफ जी की तरफ से प्रधानमंत्री अटल जी के पास कॉल आया। कॉल आया तो उसमें यह कहा गया कि साहब आपने कहा था कि आप मतलब बस सेवा शुरू करेंगे, दोनों देश एक दूसरे के साथ मिलकर के बातचीत करेंगे, अभी तक आपने कुछ किया क्यों नहीं? अटल जी ने कहा कि मैं किन्हीं कारणों से व्यस्त था, विचार करते हैं, मैं अपने डिप्लोमेट्स के साथ, अपने राजनयिकों के साथ बातचीत करता हूं। अटल जी और इनके बीच में बातचीत चलती रही। इस बातचीत में तय हुआ कि अगले वर्ष यानी कि उन्नीस सौ निन्यानवे में फरवरी माह के अंदर अमृतसर से झंडी दिखाकर लाहौर के लिए बस को रवाना किया जाएगा। अमृत से लाहौर मात्र अमृतसर से लाहौर के बीच की दूरी लगभग चालीस किलोमीटर के अराउंड बताई जाती है। बोले इतनी सी दूरी को हम लोग यहां से बस कनेक्ट कर देंगे, जो लोग आना चाहना चाहेंगे वो प्रॉपर तरीके से आएंगे। तय हुआ कि अटल जी, अच्छा उसी दौरान कोइंसिडेंशियली ये था कि अटल जी को अमृतसर किसी काम से जाना था, किसी मतलब पार्टी के काम से जाना था, तो उन्होंने तय किया कि जब बस रवाना होगी तब मैं उसको झंडी दिखाकर रवाना करूंगा। इस पर बताते हैं कि नवाज शरीफ का कॉल अटल जी के पास आया और कहा कि सर पता चला है कि आप अमृतसर आ रहे हैं, अमृतसर आ रहे हैं, आप यहां तक आएंगे तो कुछ दूर और आइएगा। इस पर एक बहुत अच्छा डायलॉग है जो उन्होंने कहा, एक शब्द है मैं आपको बताऊंगा जिसमें उन्होंने दर तक आ रहे हो घर नहीं आओगे क्या, मतलब लाहौर के लिए उन्होंने कहा कि आप अमृतसर तक तो आ ही रहे हो, दर तक तो आ ही रहे हो, यानी कि यहीं तक बॉर्डर तक तो आप आ ही गए हैं, तो घर नहीं आओगे क्या। तो अटल जी ने यहां पर अपनी टीम से फिर डिस्कशन किया कि भाई ऐसा हो रहा है कि वो ये दिखाना चाहते हैं, कौन दिखाना चाहते हैं, आ, पाकिस्तानी लोग ये दिखाना चाहते हैं कि हमने शांति के लिए पहले हाथ बढ़ाया, हमने इंडिया को इनवाइट किया, पर अटल जी ने उस समय रिप्लाई नहीं किया और अपने साथी डिप्लोमेट्स से पूछा कि बताइए इस पर क्या राय है। तो फिर डिसाइड हुआ कि क्यों ना एक ऐसी बस सेवा जाए जिसमें भारत की तरफ से सारे टॉप डिप्लोमेट्स, बड़ी हस्तियां बैठ करके पाकिस्तान की यात्रा पर जाएं।
ऐसा ही हुआ, भारत से पाकिस्तान की तरफ जो बस गई उस बस के अंदर भारत के बड़े क्रिकेटर्स ये सब लोग बैठ करके पाकिस्तान जाने के लिए तय हुए, जैसे देवानंद, कपिल देव, कुलदीप नैयर, जावेद अख्तर, सतीश गुजराल, शत्रुघ्न सिन्हा, मल्लिका साराभाई, ये सब प्रॉपर तरीके से भारत से पाकिस्तान गए। 19 फरवरी को अमृतसर से रवाना होकर 40 मिनट में बस लाहौर पहुंची। वादे के अनुसार नवाज शरीफ खुद वाजपेयी जी को रिसीव करने के लिए बस पर आए। फिर यहां पहुंच करके प्रधानमंत्री को आसपास के क्षेत्र घुमाए गए, जिसमें मीनार पाकिस्तान, अल्लामा इकबाल की मजार, गुरुद्वारा डेरा साहिब और महाराज रणजीत सिंह की समाधि थी। लेकिन इनमें से भी जो मीनार ए पाकिस्तान नामक जो जगह है, इस पर जाने पर काफी ज्यादा विरोध हुआ था अटल जी का। कारण क्या था? 1940 में यह वही जगह थी जहां पर फजलुल हक ने मोहम्मद अली जिन्ना की उपस्थिति में पाकिस्तान का प्रस्ताव पेश किया था। तो बोले यहां पर नहीं जाना चाहिए था, ऐसा फिर पॉलिटिकल क्रिटिसिज्म इंडिया में भी हुआ था। खैर एनीवे, दोनों का प्रयास था कि शांति स्थापित हो, दोनों पड़ोसी मुल्क एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से रहें। यह यात्रा हुई भारत पाकिस्तान के बीच में। जब प्रधानमंत्री यहां पहुंचे, नवाज शरीफ उन्हें खुद रिसीव करने आए। दोनों देशों ने काफी मतलब एक दूसरे के साथ गर्मजोशी से एक दूसरे का स्वागत किया, लेकिन पाकिस्तान के अंदर बहुत सी ऐसी ताकतें उस समय भी थी जो कि नवाज शरीफ को भी काउंटर करना चाहती थी, जिसमें सेना का बड़ा रोल था। ये वही परवेज मुशर्रफ थे जिन्होंने बाद में सरकार गिराकर खुद ने सैनिक तख्ता पलट किया और सरकार पर राज किया था। तो नवाज शरीफ के दौर में सेना के प्रमुख हुआ करते थे परवेज मुशर्रफ। उन्हें लगा कि अगर ये दोनों देश हाथ मिला लिए तो फिर सेना को मिलने वाले फंड का क्या होगा। और ये बहुत बार बात पता चली है, बहुत बार मतलब ये सुर्खियां बनी हैं, बहुत सी फिल्मों में इसे दिखाया गया है कि पाकिस्तान के अंदर जो राजनीतिक दल हैं वो कुछ भी करना चाहें, लेकिन आर्मी अपने तरीके से युद्ध को चलाए रखना चाहती है, क्योंकि उनकी आर्मी को चाहिए कि उन्हें फंड मिलते रहें और फंड केवल युद्ध के काल में मिल सकते हैं, शांति के काल में मिल नहीं सकते। ऐसी स्थिति में जब ये दोनों देश आपस में हाथ मिला रहे थे, परवेज मुशर्रफ ने सेना को कारगिल चढ़ाई का आदेश दे दिया था कि तुम जाओ और कारगिल पर चढ़ जाओ, कारगिल चढ़ोगे इंडिया और नवाज शरीफ के बीच के जो रिश्ते हैं ये स्वतः ही खराब हो जाएंगे। इसी प्रयास को किया गया था। हालांकि इससे पहले जो चल रहा था वो जान लीजिए। तो प्रधानमंत्री यहां पर प्रॉपर तरीके से पहुंचे, यहां पर पहुंचकर दोनों ने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स यानी एक दूसरे पर कैसे विश्वास को बढ़ाया जाए इसका मसौदा तैयार किया। दोनों एक दूसरे के साथ बैठ करके लाहौर डिक्लेरेशन की तैयारी करने लगे। लाहौर डिक्लेरेशन में प्रधानमंत्री ने लाहौर के गवर्नर हाउस में एक पार्टी रखी और वहां पर दोनों देशों के बीच में एक लाहौर डिक्लेरेशन हुआ, जिसे यूएन इस प्रकार से प्रोजेक्ट भी करता है, लाहौर डिक्लेरेशन डॉक्यूमेंट रिट्रीवल। आप यहां पर देखें तो ये 21 फरवरी दो उन्नीस का है। यूएन ने भी इसे पीस मेकर के रूप में कंसीडर किया कि हाँ भाई, दोनों देश एक दूसरे के साथ में शांति के लिए आगे बढ़े हैं, अब ये झगड़ेंगे नहीं, शांति से सह संबंध स्थापित करेंगे। आज जो नवाज शरीफ बोल रहे हैं कि हमसे गलती हुई, वो इसी बात की गलती बोल रहे हैं कि ये लाहौर डिक्लेरेशन हो गया था कि दोनों देश साथ रहेंगे, हम अगर उस समय साथ रह जाते तो आज भारत और पाकिस्तान कहीं और होते, यानी कि कोई और तरक्की होती। संभवतः कंटेक्स्ट उनका यही रहा होगा। बाकी इमरान खान पर व्यंग करने से ये पीछे छूटे नहीं। फिलहाल के लिए ये बात कितना मायने रखती है, इसको ऐसे समझ सकते हैं कि शहबाज शरीफ जो वर्तमान में पाकिस्तान के पीएम हैं, वो दोबारा से सरकार में आ चुके हैं। अब वो सरकार में हैं और आगे चल के सरकार को कैसे आगे बढ़ाते हैं, भारत के प्रति उनका रवैया कैसा होता है, इन्हीं के काल में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी पाकिस्तान जा चुके हैं। तो ऐसी स्थिति में इनकी पार्टी को यह माना जाता है कि यह संभवतया प्रयास करेगी कि भारत पाकिस्तान के संबंध नॉर्मल हों, लेकिन इनके यहाँ के जो और लोग हैं जिनके हित इस बात पर टिके हैं कि भारत पाकिस्तान के रिश्ते खराब रहें, वो अपने आप में कभी भी शांति नहीं चाहेंगे। ठीक है, पाकिस्तान की सेना उसमें से एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। हालांकि भारत ने पाकिस्तान की सेना को कारगिल के अंदर धूल चटाई, कारगिल को वापस से आजाद कराया और भारत पूरी तरह से भा-, कारगिल पर अपना कब्जा जमाने में कामयाब रहा। इसके ऊपर फिल्में भी हैं जिनको आप चाहें तो आप देख सकते हैं। ठीक है, नवाज शरीफ का यह कहना इमरान खान पर व्यंग कसने के समान था कि इमरान खान अगर रहे होते उस दौर में तो परमाणु परीक्षण भी नहीं करते। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। वीडियो में तमाम उपस्थित साथीगण जो कि कंसिस्टेंसी के साथ वीडियो देखते हैं लेकिन वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं, लाइक करने में इतनी व्यस्तताएं, खैर ठीक है आपकी अपनी अपनी व्यस्तताएं हैं, व्यस्त लोग हैं आप, लेकिन संभव हो तो वीडियो को साझा करना का प्रयास करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और हाँ, यदि आप जुड़कर पढ़ना चाहते हैं तो हमारे पेड बैचेस उपलब्ध हैं हमारे एप्लीकेशन पर, Apni Pathshala पर आप जाकर हमारे पेड बैचेस ज्वाइन कर लें। और हमारा ये पूरा कंटेंट आप लोगों को Apni Pathshala डॉट कॉम जो हमारी वेबसाइट है उस पर मिल जाएगा। कैसे मिलेगा उसके लिए हमने पूरा प्रोसीजर आपको बता रखा है, आप जाकर के इसे एक्सेस कर सकते हैं। पूरा कंटेंट आपको लिखित में प्राप्त हो जाता है। हमारे जो नोट्स हैं, हैंड रिटन नोट्स, जो क्लासेस में पढ़ाया हुआ कंटेंट है, वो हमारी इन छह पुस्तकों में उपलब्ध है, आप जाकर इन्हें ले सकते हैं। Thank you so much, अपना ख्याल रखें।